प्यारे बच्चों, Hindi की इस कक्षा में आप लोगों का स्वागत है। बच्चों, आज हमारे पठन पाठन का विषय है आपकी पाठ्यपुस्तक में दी गई नाटिका नाटिका अर्थात छोटा नाटक, जिसे प्रहसन भी कहा जाता है, Chanda Mama Ki Jai. छात्रों, इस नाटिका के लेखक हैं सुप्रसिद्ध साहित्यकार श्री मंगल सक्सेना, जिनका जन्म 1936 में बीकानेर, राजस्थान में हुआ और मृत्यु जुलाई 2016 में हुई। इनकी प्रमुख रचना है मैं तुम्हारा स्वर। इनके बारे में संक्षिप्त परिचय दिया गया है। मंगल सक्सेना जी कवि, नाट्य निर्देशक, राजस्थान साहित्य अकादमी के सचिव के रूप में प्रसिद्ध थे। आपने Hindi साहित्य निर्मित में अच्छा योगदान दिया है। छात्रों, प्रस्तुत एकांकी नाटक में लेखक ने शांति प्रियता, बड़ों का आदर, छोटों से प्यार तथा बुरी आदतें त्यागने के लिए प्रोत्साहित किया है। इस नाटक में भाग लेने वाले सभी पात्र तीन से चौदह वर्ष के बच्चे हैं। छात्रों, इस एकांकी नाटक के माध्यम से हमें यह भी बताने का प्रयास किया गया है कि बच्चों को मनाने के लिए या कोई काम करवाने के लिए उन्हें कभी भी किसी भी चीज़ की लालच न दें। ऐसा करने से उनकी आदत पड़ जाती है और वे बार-बार माता-पिता को तंग करते हैं। छात्रों, आगे बढ़ने से पूर्व हम पाठ में आए कुछ नए विशेष शब्दों के अर्थ जान लेते हैं। पाठ में आए हुए नए शब्द हैं सेविका, जिसका अर्थ है सेवा करने वाली, मजाक, जिसका अर्थ है हँसी ठट्टा, कड़ी, जिसका अर्थ है कठोर, शैतानी, जिसका अर्थ है शरारत, आदर, जिसका अर्थ है सम्मान, प्रतिज्ञा, जिसका अर्थ है संकल्प, दंड, जिसका अर्थ है सजा, क्षमा, जिसका अर्थ है माफी, अन्याय, जिसका अर्थ है न्याय रहित। छात्रों, पाठ में एक मुहावरा भी आया है। मुहावरा है गला फाड़ कर रोना, जिसका अर्थ है जोर जोर से रोना।
छात्रों, अब हम पाठ की ओर आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर पहले आप लोगों को कुछ विचार करने के लिए या अपनी कल्पना के घोड़े दौड़ाने के लिए यहाँ एक विषय दिया गया है। क्या लिखा गया है? जरा सोचो और चर्चा करो। आपस में इस विषय पर क्या है? विचार विमर्श करने हैं अपने अपने विचार अपनी अपनी बातें अपनी अपनी कल्पनाएँ जो है इस विषय पर आपको बतानी है। विषय क्या है? यदि तुम्हारा घर मंगल ग्रह पर होता तो फिर दुनिया कैसी होती, समाज कैसा होता, व्यवस्थाएँ कैसी होती, वहाँ का अनुभव कैसा होता, वहाँ का जीवन कैसा होता रहन सहन कैसा होता, इन बातों पर आपको अपने अपने विचार प्रस्तुत करने हैं। आगे नाटक में भाग लेने वाले पात्रों का परिचय दिया गया है। सुनील नाम का एक बालक है जिसकी आयु आठ वर्ष है। अनिल दूसरा है जिसका अर्थ है, जिसका आयु, जिसकी आयु है पाँच वर्ष। इसके बाद चार बच्चे हैं, प्रत्येक की आयु जो है कितनी? तीन से पाँच वर्ष है। फिर रात रानी, जिसकी आयु जो है तेरह वर्ष है। नींद परी, उसकी आयु ग्यारह वर्ष है। चंदा मामा सबसे बड़े हैं, आयु चौदह वर्ष है। दो तारे हैं, प्रत्येक की आयु नौ वर्ष। तीन पहरेदार, जिनकी आयु दस से बारह वर्ष है। समय अर्धरात्रि अर्धरात्रि मतलब आधी रात का समय है। स्थान जो है बादलों के देश में। छात्रों, चूँकि यह पाठ नाटक के रूप में है तो नाटक जो है मंच पर जो है मंचित किया जाता है, खेला जाता है, मंच अर्थात स्टेज। तो यहाँ पर मंच का या स्टेज का दृश्य क्या है, वो समझाया गया है। रात रानी काली पोशाक में बैठी है, सामने टेबल पर हथौड़ी है, पीछे सेविका पंखा झल रही है। नींद परी के दोनों ओर एक एक तारा है, उनके हाथ में तारे की झंडी है, जिससे ये समझ में आता है कि वह तारा है। एक और नींद परी हल्की नीली पोशाक, ढीली ढाली बाहों वाला लंबा चोंगा पहने खड़ी है। वहीं पाँच बच्चे एक ही बेंच पर उनीदे उनीदे मतलब जिनको खूब नींद आ रही हो, से बैठे हैं। सबसे छोटा बच्चा ऊँघ रहा है, सुनील अलग कुर्सी पर बैठा है। अब यहाँ पर्दा उठता है, नाटक शुरू होता है। क्या लिखा है पहले? सबसे पहले जो है संवाद किसका है? नींद परी का है।
नींद परी, ये रोने वाले बच्चे हैं, विशेषकर यह अनिल। खड़े हो जाओ। अनिल खड़ा हो जाता है। रात रानी डांट कर, तुम क्यों रोते हो? अनिल और ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है। सभी ज़ोर ज़ोर से रोने लगते हैं। उनका रोना सुनकर सब परेशान हो जाते हैं। रात रानी उन्हें चुप कराने के लिए डांटती, अरे चुप हो जाओ। नीत परी, इन्हें किसी तरह चुप कराओ ताकि कार्यवाही कार्यवाही मतलब अदालत या कोर्ट का काम जो है वो चालू हो सके। नींद परी, और यह सुनील, यह घर में चाय की कप प्लेटें तोड़कर और अपनी माँ से पीट कर सोया था। रात रानी, इन्हें अपराध के अनुसार दंड देंगे। सुनील से तुम्हें सफाई देनी होगी। सफाई मतलब अपने बचाव में कुछ कहना है तो कह सकते हो, समझे? नहीं तो तुम्हें सजा दी जाएगी। नीत परी, नीत परी ने और भी उस पर आरोप लगाए, क्या क्या? यह अपनी माँ का कहना नहीं मानता। अर्थात इसके माध्यम से क्या हमें संदेश दिया जा रहा है कि हम सबको अपने माता-पिता और अपने बड़ों का कहना मानना चाहिए। खाने के समय खाना नहीं खाता या खेलने के समय खेलता नहीं, पढ़ने के समय पढ़ता नहीं, कोई काम समय पर नहीं करता। मतलब यह कि अगर हम काम समय पर नहीं करते हैं तो वह एक तरह का अपराध है, दोष है, गुनाह है। इसलिए हमें अपना सब काम, प्रत्येक कार्य निर्धारित समय पर, निश्चित समय पर करना चाहिए। रात रानी, जवाब दो। सुनील भोलेपन से, अच्छे बच्चे बड़ों का, बड़ों को जवाब नहीं देते, इसलिए मैं जवाब नहीं दूंगा। नीत परी, यह बड़ों को तू कहता है, जबकि शिष्टाचार क्या है? बड़ों को आप कहकर संबोधित करना चाहिए। उनका आदर नहीं करता, दूसरों को पीटता है। सुनील, अच्छा, मैंने आपको तू कहा क्या? मैंने आपको पीटा क्या? यह तो झूठ मूठ कहती है। रात रानी, देखो इन्हें, तुमने इन्हें कहती है कहा है, जबकि बड़ों को कहती हैं कहना चाहिए।
जबकि तुम्हें कहना चाहिए था, कहती हैं गुस्से से, तुम बड़ों का मजाक उड़ाते हो, हम तुम्हें कड़ी से कड़ी सजा देंगे। तभी अनिल जो है रो पड़ता है। सब बच्चे चौंक कर उधर देखते हैं और सभी गला फाड़ फाड़ कर रोते हैं, मतलब जोर जोर से रोने लगते हैं। रात रानी डांट कर उन्हें चुप कराती है, क्यों रोते हो? चिल्लाकर, चुप रहो वरना वरना क्या रात रानी कहती है कि वरना मतलब तुम्हें सजा दी जाएगी, दंड दिया जाएगा, पनिश किया जाएगा। और बच्चों का रोना सुनकर के देखिए रात रानी जो जज या न्यायाधीश की भूमिका में है, कैसा यहाँ पर उसका क्रोधित चेहरा, क्रोधित भाव भंगिमा दिखाई दे रही है, बहुत गुस्से में है। लिखा वहाँ लिखा है, ऊपर लिखा है, रात रानी गुस्से से कांपने लगती है। गुस्से से कांपने लगने का मतलब क्या है कि बहुत क्रोध आना। अनिल, सु, सुनील भैया को कड़ी सजा मत दो। रोने लगता है, उसके साथ सब रोने लगते हैं। रात रानी, अच्छा अच्छा, कड़ी सजा नहीं देंगे, चुप तो हो जाओ। अनिल, तुम सबसे अधिक रोते हो, क्यों? अनिल, रोने से खाने को लड्डू मिलते हैं। तो आपको पहले भी बताया कि इस पाठ में यह भी बताया गया है कि कभी-कभी बच्चे क्या होते हैं, किसी चीज़ के लिए जिद करते हैं और माता-पिता उन्हें समझाने के बजाय उनसे मतलब उस जिद से पीछा छुड़ाने के लिए कोई वस्तु उन्हें दे देते हैं कि तुम ये ले ले, तू ये ले ले, तू ये ले ले। और इस तरह से बच्चों की आदत पड़ जाती है। जब उन्हें कोई अपनी मनपसंद वस्तु चाहिए तो रोने का दिखावा करते हैं, माता-पिता के आगे रोना आरंभ कर देते हैं, शुरू कर देते हैं और माता-पिता फिर उनकी जिद पूरी करने के लिए उनकी इच्छित वस्तु उन्हें देने की कोशिश करते हैं, प्रयत्न करते हैं, परंतु यह आदत ठीक नहीं है। रात रानी, हम तुम्हारी माँ को कहेंगी कि रोने पर तुम्हें डांटा करें, तुम्हारी बात न माने। तब यहाँ एक बात ये भी बताई गई है बच्चों इस नाटिका के माध्यम से कि हमें छोटे बच्चों की या बच्चों की मांगे, उनकी ज़रूरतें समझनी है, पूरी करनी है, लेकिन हर मांग जायज़ या नाजायज़ कभी भी नहीं माननी चाहिए, कभी भी स्वीकार नहीं करनी चाहिए।
अनिल कहता है, तब तब मैं और ज़ोर से रोऊँगा। सुनील, रोने से हमें बताशे मिलते हैं, इसलिए हम रोते हैं। रात रानी, यह बुरी बात है, हमेशा तुम्हें रोने पर बताशे नहीं मिलेंगे। सुनील रुआंसा होकर, आप क्षमा करें क्षमा करें मतलब कि हमसे गलती हो गई, भूल हो गई, हमें माफ़ कर दीजिए, क्षमा कर दीजिए। मैं अब कभी भी कोई शैतानी मतलब शरारत नहीं करूँगा। अनिल, हम कभी नहीं रोएँगे, परंतु सुनील भैया को सजा न दी जाए, इन्हें सजा मत दें। रात रानी हथौड़ी पीट कर, जिस तरह से कोर्ट में जज या न्यायाधीश जो होते हैं शांति स्थापना के लिए प्रयास करते हैं, जब अदालत में शोर शराबा ज़्यादा होने लगता है तो शांत बने रहने का संकेत संकेत जो है हथौड़ी मारकर, अपने टेबल पर हथौड़ी मारकर करते हैं। हथौड़ी पीट कर शांति शांति, शोर मत करो। इतने में चंदा मामा आते हैं। तो छात्रों, एक ऐसी अवधारणा है, विचार है समाज में कि मामा का अपने भांजों से या बच्चों से लगाव ज़्यादा होता है। तो इसलिए चंदा मामा के आते ही जो बच्चे अभी तक वहाँ पर निराधार, निराश्रित बैठे थे, बेसहारा लाचार, सब पर रात रानी और नींद परी जो थी आरोप प्रत्यारोप लगा रही थी। अब उनको थोड़ा सा सहारा मिल गया कि मेरी तरफदारी करने वाला, मेरा पक्ष लेने वाला भी कोई आ गया है। नींद परी चंदा मामा, आप? आप मतलब अचानक कैसे आ गए आप? वहाँ प्रश्न, प्रश्नवाचक चिन्ह है। रात रानी, चंदा मामा खड़ी हो जाती है, सब खड़े हो जाते हैं, क्योंकि भाई वो मामा है ना, मामा सबसे श्रेष्ठ हैं, बड़े हैं, तो बड़ों के आने पर उनके सम्मान में खड़ा होना शिष्टाचार है। सब बच्चे मामा के आते प्रसन्न हो जाते हैं, खुशी से तालियाँ पीट कर चंदा मामा आ गए, चंदा मामा आ गए, चंदा मामा जय हिंद, चंदा मामा जय हिंद मेरे बच्चे, मेरे बच्चों जय हिंद। रात रानी से, रात रानी तुम बच्चों पर अन्याय कर रही हो। रात रानी डर कर, मामा ने कहा कि अन्याय कर रही तो डर गई। पूछती कैसा अन्याय मामा जी?
चंदा मामा, एक व्यक्ति में अधिक गुण हो और बुरी आदतें कम हो तो उसे क्षमा कर दिया जाता है। मतलब उसकी गलतियों को माफ़ कर दिया जाता है। रात रानी क्रोध से, नींद परी नींद परी जो कि बच्चों पर आरोप लगा रही थी। तुमने हमें इनके गुण नहीं बताए, क्यों? चंदा मामा, यही तो बुरी बात है। अच्छा यह बुराई हम सब में होती है कि हम लोगों का दोष तो बताते हैं, लेकिन किसी का गुण बताने का साहस, हिम्मत या उदारता हम में होती नहीं है। किसी की बुराई के साथ साथ उसकी अच्छाई को भी ढूंढना चाहिए या देखना चाहिए। यह सुनील अपने से छोटे बच्चों को कभी नहीं पीटता, उन्हें प्यार करता है। ये बच्चे अपने से बड़ों का कहना मानते हैं, उन्हें प्यार करते हैं, उनका आदर करते हैं, आपस में भी कभी नहीं झगड़ते। रात रानी, सचमुच इनके ये गुण तो मैं अभी अभी देख चुकी हूँ। कौन से गुण? कि आपस में इनमें क्या है, बड़ा अच्छा तालमेल रहता है, एक दूसरे के प्रति इनमें सहयोग का भाव है, आपस में लड़ाई झगड़े नहीं करते। क्यों? एक बच्चा रोता था जिस पर जब एक बच्चे को दंड देने की बात कही गई तो सब बच्चे रोने लगे। नींद परी रात रानी, ऐसे गुण वाले बच्चों को तो हमारे यहाँ सजा नहीं दी जाती। रात रानी, अगर ये प्रतिज्ञा करें ये बुरी आदतें भी छोड़ देंगे तो इन्हें सजा नहीं दी जाएगी। सब बच्चे, हम प्रतिज्ञा करते हैं कि हम छोटी बड़ी सभी बुरी आदतें छोड़ देंगे। रात रानी, सबको क्षमा किया जाता है। बच्चे खुशी से चंदा मामा की जय, चंदा मामा की जय जयकार करने लगते हैं। तो छात्रों, यहाँ पर यह पाठ समाप्त होता है। छात्रों, अंत में जो है इस पाठ से हमें ये सीख मिलती है कि दोष या बुराइयाँ या अवगुण किसी मनुष्य में होना या किसी बालक में होना कोई असामान्य बात नहीं है। हम मनुष्य हैं, बालक हैं, इंसान हैं, दोष अवगुण हो सकते हैं।
और होते भी हैं। पर जब हमें उनका बोध हो जाए, ज्ञान हो जाए या अपने दोषों के बारे में पता चल जाए तो हमें सुधार लेना चाहिए। यही मनुष्य का सबसे बड़ा गुण है और यही मनुष्य होने की सबसे बड़ी शर्त है। अगर हम अपने दोषों को जानते हुए भी हम उसे अनदेखा करते हैं, उसकी अनदेखी करते हैं या उसे छिपाने का प्रयास करते हैं, सुधारने की कोशिश नहीं करते हैं, तो फिर मनुष्य में और पशु में अंतर नहीं रह जाता। छात्रों, यहीं पर यह पाठ समाप्त होता है। मैं आप लोगों से विदा लेता हूँ। धन्यवाद।